बेलकम बैक और मैं चैनल सीमन स्टीज एंद आयम सीमन सुगाइज अजसे डिस्कस करांगे इंपुट डिवाइसे बटिक डेफिनिशन ओफ इंपुट डिवाइसे इस टॉपिक ते में अलोडिक वीडियो बना चुकी है उस वीडियो दा लिंक में डिस्क्रेप्शन बॉक्स दिपता होया है उस लिंक ते क्लिक करके तुसी वीडियो बेख सकते हूं सो जसे डिस्कस करांगे इंपुट डिवाइसे बारे बहुत इंपॉर्टेंट कोशन हैं मोसली घाम दिविचे लॉंग दिवी चान्दें 10 माक्स और 15 माक्स दिविचे वीडियो लास्त आक देखे यह तोड़ टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो जाएगा हांजी कीवोड माउस जोयस्टिक ट्रेक वाल लाइट पैं तॉच्स्क्रीन और स्केनर्स दीज आर्दा इंपुट डिवाइसे इन इंपुट डिवाइसे दी हेल्प देना लाप कोई भी डेटा और इंपुमेशन इंस इंपुमेशन कंपीटर दे विचेंटर कर सब्सक्राइब लाइक सब्सक्राइब करो तुसी अपना नेम एंटर करना चाहने हो देने किदी हल्प ना करोंगे विद्धा हल्प ऑफ कीवोड एंड नॉर्मली कीवोड दे विचे 101 कीज हुन दियें नेक्स्ट वन इस माउस आ पोइंट और सम ऑप्शन ओं स्क्रीन क्यों कर देने पोइंटिंग ड्वाइस विकाज इनू पा स्क्रीन थे कर ले कुछ फी पोइंट करनली जा फिर हूं स्लेक्ट करन देली यूज कर दें आ माउस में हाव तू बटन जा एंड बन स्क्राल विल माउस लिचे नॉर्मली की फिर भी पोइंटन एंट वीचे विलाएंट जान आ लाइक माउस अजी आ फिर प्यूंंट डिवाइस थिरफू दीज एंट समी जॉ पोइंट म्यूम्हाइस नू जैन पी हणा इंटिं जिनों की कर सकते हैं आपक किसे भी direction देविचे मूब कर सकते हैं और pointer दी जडी movement अणों कंट्रोल कर सकते हैं बिद आप ओफ ज्टिक next is trackwall trackwall contains the wall which can rotate in any direction trackwall देविच की उदेए एक वाल हुंती है जिनों आपकिसे भी direction देविचे रोटेट कर सकते हैं the user spins the wall in different directions to move the cursor on the screen user की करता है with the help of track wall cursor नो screen ते move करने लिए जड़ियो wall हों दिया उनों different direction दे इचे spin करता है next one is light pin a light pen is a pointing device which can be used to select a portion while just pointing on it light pen की है input device है भी pointing device है इदी help देनल अपर की कर सकते है select a portion screen ते अगर तसी कुछ पोर्चन नो select करना है by just pointing on it ओ पोर्चन ते की करो पोर्चन करो ओ पोर्चन स्लेक्ट पोल जाएगा we can draw figures directly on the screen and move the figures around with the help of light pen अपा screen ते कोई भी figures directly you know draw कर सकते है और move भी कर सकते है next one is touch screen it is also a pointing device why which user touch areas of the screen with their fingers to issue commands touch screen की एवी को pointing device है एदी help देनल एदे विच की कर देनी users screen नो touch कर से कोई भी command नो कर देली touch the screen with their fingers to issue commands for example ATM machine in the banks banks से विच ATM machine हुन दिये ता आप आपने account नो operate कर देली देकी कर देनों फिंगर्स दी help देना लेटी है machine नो touch कर दें last one is scanners scanners are the input devices capable of entering information directly into the computer scanner की input device ने जडी capable ने कि यो हो इन जो कोई भी information है उनू scan करके directly computer दे विच एंटर कर सके there are two types of scanners optical scanners and magnetic ink character readers these are the two types of scanners so I hope तानू अजदे topic input devices क्लियर हो गया होईगा बहुत ही important topic है अगर तानू मेरी अजदी वीडियो पसांद आइता like करें और share my video और अगर तुसी मेरे चानल ते नेव हो अथे इसे तरह अधियो हो और इन्फोर्मेटी वीडियो जबेखन लें मेरे चानल सिमन्स्टेडिस नो सब्सक्राइब करलो